हलो नमस्कार इमित्रों आप सभी का यूटूब के सुपर इंडिया चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे सपने में किसी इस्त्री के या किसी पुर्ष के या मैला मैला के अंग लगने का या अंग इस्पर्ष करने का सुपन साहत्र में क्या अर्थ बतलाय गया है क्या इसका मतलब होता है कि आप प्रभाव पढ़ता है आने वाले दिनों में तो इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे वीडियो सुरू करने इस पहले आप स्वीमित्रों को बाता दे कि जो 37 में सुपन दो प्रकार के होते हैं एक सुप सुपन होते हैं एक आसुप सुपन होते हैं आसुप सुपनों का प्रभाव आने वाले दिनों में बहुत पूरा प्रभाव पढ़ता है जिससे अनेक प्रकार के समस्याएं या अनेक प्रकार के रोगु से गस्त होने का संकेत होता है और सुप सुपने आपके जीवन में उन्नती सुप का शुप शुपने का प्रभाव होता है और जो निद्रा वस्था में कम समय में शुपन देखे जाते हैं तो इस प्रकार के शुपन आधिक फलदाई होती है चाहे शुप शुपन हो या शुप शुपन हो और जो आधिक देर तक शुपन देखा जाता है तो इसे शुपन का फ देखे गए सुपन का फल आवसी प्राप्त होता है और सुपन देखने के बाद दुबारा निद्रा ले लेना और दुबारा सुपन देखे जाने का इस प्रकार का भी कोई भी सुपन फल प्राप्त नहीं होता है एक ही सुपन यदि बार बार निद्रा वस्था में देखा जा है और किसी पुरुष के अंग लगती हुई देख रही है या उसको इस कि इस प्रकार किसी पुरुष द्वारा किसी इस्त्री को इसपर्श करना या अंग लगते देखना भी उसको काम सुकी प्राप्ति होना और उसको खुसी प्राप्त होने का संकेत प्राप्त होता है। किसी ने किसी कारी में वो प्रगती करता है वो नती होने का संकेत होता है ये दोनों के द्वारा देखिया गया सुपन एक जैसा होता है और यदि कोई महिला महिला के साथ एसा करती देख रही है या फुरुस-फुरुस के साथ एसा करते हुई देखता है या स्वेम करता है या आप पर हावी होंगे आपको कहीं न कहीं शती पहुँचाएंगे आप पर आक्मर करेंगे या इसे इस्थान पर आक्मर करेंगे जहां कि आपकी कमजूरिया होंगी और आपको कहीं न कहीं हानी पहुँचाएंगे तो ये अच्छा आउसुप सुपना नहीं होता है आपके जो लोग हैं जो आपको हान पहुचाने के लिए हमेशा सुचते रहते हैं तो आपने तो मकसद में पूरय होते हैं लाइक करें और शेयर करें इस वीडियो में वस इतना ही निलते हैं अगले वीडियो में ताब तक के लिए नमस्कार धनवादमित्रों